हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह राव आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार सेकंड ग्रेड के लिए मैथ्स की वीडियोस लेकर के आ रहा हूं, जिसके अंतर्गत मैं जो है दो टाइप्स की वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड कर रहा हूं। एक है थ्योरी क्लासेस की कंप्लीट, जिसके अंदर मैं कंप्लीट थ्योरी डिटेल में बात कर रहा हूं, और ये आज हमारा नाइन्टी सिक्स्थ नंबर का वीडियो है। इसके अलावा मैं एक और अलग से प्लेलिस्ट चला रहा हूं जिसका नाम है model paper for second grade maths, और जिसके अंतर्गत हम कर रहे हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को डिस्कस कर रहे हैं, साथ ही साथ जो आपके और इस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं। S R Saini की बुक में से कुछ क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट डिस्कस करवाए जा रहे हैं आप सभी लोगों के लिए, तो आप प्लीज़ जा कर के उन दोनों पीडीएफ जो प्लेलिस्ट है हमारी उनको ज़रूर देखें। और जिस भी स्टूडेंट ने कोर्स वगैरह कहीं परचेज करने की नहीं सोची है, मतलब बेचारा पढ़ ही नहीं पा रहा है, और फिर भी इससे जनता आजकल देख ही रहे हैं आपकी कितना ज़्यादा कोचिंग के नाम पर लूटा जा रहा है, तो उससे जो है आप बचिए और आपको जो फ्री में कंटेंट दिया जा रहा है उसका आप उपयोग कर सकते हैं। और आप जब फर्स्ट क्लास से पढ़ते हुए आएंगे तो आपको विश्वास हो जाएगा कि कितना कंटेंट आपको पेड में मिलता है, उससे ज़्यादा कंटेंट आपको फ्री में प्रोवाइड करवा दिया जा रहा है। बस ज़रूरत है आपको थोड़ी सी मेहनत करने की, और वीडियोस हैं तो आपको देखना ही पड़ेगा भाई। अब ये अलग है कि आप अगर ऐप में पढ़ेंगे तो कंटिन्यूटी बनती है, यहाँ पर जो है हमने प्लेलिस्ट बना दी है। देखो कंटिन्यूटी आपकी रखने के लिए मैंने क्या करा, यूट्यूब के ऊपर पूरी प्लेलिस्ट है, नंबर वाइज एक एक वीडियो आपको मिलेगा। जिस नंबर का वीडियो नहीं मिले वो आपको modal paper की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो आपको जा कर के केवल और केवल क्या करना है, वीडियोस देखनी है, ठीक है। चलिए अब देखिए दोस्तों, लास्ट क्लास के अंदर हमने डिस्कस करा था नॉर्मल के बारे में कि इलिप्स की जो नॉर्मल है वो कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो कार्टेशियन फॉर्म की जो थी नॉर्मल वो हमने कैसे निकाली थी वो बता दी थी मैंने कि अगर x one comma y one पर हमें नॉर्मल निकालनी है तो क्या होगी, A square x upon x one minus B square y upon में y one is equal to A square E square. उसके बाद में पैरामेट्रिक फॉर्म बताई थी और स्लोप फॉर्म बताई थी। अब हम आज बात करने वाले हैं कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट की। किसकी? कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट की इक्वेशन क्या होती है उसके बारे में। तो आप लिखेंगे सी ओ सी। तो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट की इक्वेशन क्या है, तो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट की इक्वेशन है टी बराबर जीरो। और आप सभी लोग जानते हैं कि कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट होती क्या है। तो देखिए दोस्तों, ये है सपोज करिए हमारा इलिप्स। इस इलिप्स के अंदर हमने एक ऐसे टेंजेंट खींची और एक ऐसे टेंजेंट खींची। तो ये जो दोनों टेंजेंट के पॉइंट होंगे जहां ये टेंजेंट टच हो रही होगी, उन दोनों पॉइंट्स को मिलाने वाली जो लाइन है ये ए बी, इसे हम क्या कहेंगे, इसे हम कहेंगे क्या, कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट। समझ में आ गई बात। और ये है दोनों टेंजेंट का Intersection point x one comma y one. तो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट यानी t is equal to zero, तो इक्वेशन क्या हो जाएगी, x dot x one upon में आ जाएगा ए स्क्वायर और plus y dot y one upon में b square is equal to zero. ठीक है, तो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट की इक्वेशन क्या हो जाएगी, x dot x one upon a square plus y one y dot y one upon में b square is equal to zero. आप सभी लोगों को ये चीज़ समझ में आ चुकी होगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम पढ़ते हैं second point chord of contact के बाद में कि अगर हम पेयर ऑफ टेंजेंट ड्रॉ कर रहे हैं तो पेयर ऑफ टेंजेंट जो होगी उसकी इक्वेशन क्या हो जाएगी। तो आप लिखेंगे pair of tangents, pair of tangents from कौन से पॉइंट से ड्रॉ कर रहे हैं पेयर ऑफ टेंजेंट्स, हम x one comma y one point से ड्रॉ कर रहे हैं। तो combined equation of this pair of tangents की जो है कंबाइंड इक्वेशन क्या हो जाएगी, S dot S one is equal to T square. अब ये एस और एस वन और ये क्या है ये सब चीज़ बता चुका हूँ। ठीक है, और यहाँ हम ये बना लेते हैं इसका डायग्राम। तो ये सपोज करिए है इलिप्स, इस इलिप्स के अंदर ये हमने एक और ये दो टेंजेंट खींची, इन दोनों टेंजेंट्स को मिलाया यहाँ पर, जो कि है पॉइंट कौन सा, x one comma y one, ये पॉइंट हो जाएगा ए, ये पॉइंट हो जाएगा बी। ठीक है, तो पेयर ऑफ टेंजेंट्स क्या हो जाएगी, ए पी और बी पी। और जो कंबाइंड इक्वेशन है वो क्या आ रही थी, S dot S one is equal to T square, जहां एस जो है वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, एक्स स्क्वायर अपॉन में A square plus Y square upon में B square is equal to one को। ऐसे ही एस वन किसको रिप्रेजेंट करेगा, तो वो करेगा उस पॉइंट को उसमें पुट करने के बाद इक्वेशन को, यानी x one square upon a square plus y one square upon में b square is equal to one. Clear है आप सभी लोगों के लिए? तो पेयर ऑफ टेंजेंट्स की इक्वेशन निकालनी है, कंबाइंड इक्वेशन उनकी कैसे निकलेगी, S dot S one is equal to T square कर देने पर। समझ में आ गई बात? चलिए नेक्स्ट हमारा थर्ड पॉइंट आ जाता है, और थर्ड पॉइंट है कि कॉर्ड दे रखी है, chord with mid point given, mid point, और जो कॉर्ड है उसका मिड पॉइंट क्या है, X one comma Y one. समझ में आ गई बात, ठीक है। तो हम जो इसकी इक्वेशन देंगे, देखिए कैसे, ये है इलिप्स और इसकी कॉर्ड है सपोज करिए ये ए बी, तो इस ए बी का मिड पॉइंट अगर हमें दे रखा है जो कि है X one comma Y one, तो कॉर्ड की इक्वेशन क्या हो जाएगी, तो ए बी की इक्वेशन हो जाएगी T is equal to S one. समझ में आई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए? अरे क्लियर है। तो chord with given mid point X one comma Y one, तो उसकी इक्वेशन क्या हो जाती है, T is equal to X one. समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए? तो आप इन पॉइंट्स को नोट डाउन कर लेंगे क्योंकि ये पॉइंट्स आपको डायरेक्ट एग्जाम के अंदर देखने को मिलेंगे। जैसा कि हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर कर रहे हैं तो आपको वो एनालिसिस देखने को मिलेगा, तब आपको और अच्छे से पता चल जाएगा कि कैसे जो है, कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और किस किस टॉपिक से पूछे जा रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक आ जाता है आपके ये जो chord of contact, pair of tangent और chord with given mid point पढ़ने के बाद में एक न्यू कॉन्सेप्ट आता है इलिप्स के अंदर, जिसे हम कहते हैं डायमीटर। और आप लोगों को पता चलेगा कि इलिप्स का डायमीटर क्या होता है और इलिप्स का डायमीटर कैसे निकाला जाता है। ठीक है, तो इसके लिए मैं आप सभी लोगों के सामने सबसे पहले एक इलिप्स बना देता हूँ। ये हमने बना दिया इलिप्स, और इस इलिप्स के अंदर हमने ये कुछ क्या कर दी, कॉर्ड्स खींच ली। ठीक है, कुछ कॉर्ड हमने ऐसे खींची है, और ये जो कॉर्ड हम खींच रहे हैं ये कॉर्ड, इन कॉर्ड्स के मिड पॉइंट, ठीक है, इसका मिड पॉइंट, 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 इन सभी मिड पॉइंट को जब हम मिलाते हैं तो हमें एक स्ट्रेट लाइन मिलती है। क्या मिलती है? स्ट्रेट लाइन मिलती है। और जो ये स्ट्रेट लाइन है इसे डायमीटर कहा जाता है इलिप्स का। समझ में आ गई बात? क्या कहा जाता है? डायमीटर कहा जाता है इलिप्स का। तो डायमीटर क्या होता है इलिप्स की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग, हालांकि हमारे को यहाँ डेफिनेशन कोई नहीं पूछ रहा, लेकिन एक बार सुन लीजिए ताकि आपको पता चले कि क्या होता है डायमीटर। तो डायमीटर होता है अ लोकस, आप लिखिए ताकि जब रिवीजन करें तो आप जल्दी कर पाए, a locus of mid point, a locus of mid point series mid points series of parallel chord, parallel chord of slope m of an ellipse. तो इलिप्स की कॉर्ड्स है कुछ जो पैरेलल है विथ स्लोप m, उन सभी के मिड पॉइंट, उन सभी के मिड पॉइंट का जो लोकस होगा वो क्या होगा, is straight line. क्या होगा, straight line. It is, it is passes through, passes through a center, passes through a center. This line is called as a diameter, diameter of ellipse. समझ में आई बात? तो डायमीटर क्या है कि a locus of mid point series of parallel chord, series है पैरेलल कॉर्ड्स की, किसकी, इलिप्स की, उन सभी का जो मिड पॉइंट है, जिसका स्लोप जो कॉर्ड्स है उनका स्लोप है एम, तो जो मिड पॉइंट का जो लोकस है वो आता है स्ट्रेट लाइन, और उस स्ट्रेट लाइन का जो स्ट्रेट लाइन है वो पास होगी किससे, सेंटर से। भाई इन सभी जो जा रही है तो उसके सेंटर भी बीच में आएगा इलिप्स के, तो इन सभी लाइन जो ये पास होने वाली लाइन है इसके सेंटर से और इन सभी के मिड पॉइंट का लोकस है, उस स्ट्रेट लाइन को हम कहते हैं डायमीटर ऑफ इलिप्स। ठीक है, समझ में आ गई बात। और डायमीटर ऑफ इलिप्स की अगर हमें इक्वेशन देनी है तो वो इक्वेशन आप लिख सकते हैं y is equal to minus B square upon में ए स्क्वायर एम गुणा एक्स। समझ में आ गई बात? ठीक है आप सभी लोगों के। तो डायमीटर क्या होगा इलिप्स का, y is equal to minus B square upon A square into M into x. तो ये क्या हो जाएगा, डायमीटर हो जाएगा किसका, इलिप्स का। तो इलिप्स के डायमीटर की इक्वेशन क्या होती है, मेरे साथ एक बार बोलेंगे, y is equal to minus B square upon A square into M into complete x. समझ में आ गई बात? ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं हम आगे की ओर। तो नेक्स्ट हमारे आ जाता है क्या दोस्तों? देखिए नेक्स्ट जो पॉइंट आ रहा है नॉट पॉइंट है, सॉरी नॉट पॉइंट से पहले एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आप लिखेंगे। उसके बाद जो नॉट पॉइंट लिखवा रहा हूँ ना मैं, वो नॉट पॉइंट बड़े आश्चर्य की बात है कि आरपीएससी ने अपने एग्जाम में पूछ रखा है और आपको लग रहा होगा कि तो सर आप भी अभी नोट करवाएंगे, नहीं, ये मैंने 2015 में आईआईटी जेई के बैच में बताया हुआ क्वेश्चन था, मतलब वहाँ नोट लिखवाया हुआ था और वो नोट आपके आरपीएससी के 2018 और 16 के पेपरों में पूछ लिया गया। आपको बताऊंगा। देखिए अब आप लिखेंगे पहले equation of, equation of chord of an ellipse, ठीक है, equation of chord of an ellipse, जो इलिप्स है उसकी कॉर्ड की इक्वेशन क्या होगी और इलिप्स कैसा है वो देखिए। इधर इलिप्स है ये, इसके अंदर एक सेकेंड एक सेकेंड, ये है हमारा इलिप्स और इलिप्स के अंदर है ये कॉर्ड और इस कॉर्ड में ये है पॉइंट पी अल्फा और ये है पॉइंट क्यू बीटा। आपको पता होगा कि पी अब पूरा का पूरा लिखेंगे तो पी अल्फा थोड़ी होता है, ये किसको रिप्रेजेंट करता है, ए कॉस अल्फा और बी साइन अल्फा को। और ये क्यू पॉइंट किसको रिप्रेजेंट करेगा, ये रिप्रेजेंट करेगा ए कॉस बीटा और बी साइन बीटा को। समझ में आ गई बात? तो ये अगर दो पॉइंट दे रखे हो तो आप इक्वेशन क्या लिखेंगे कॉर्ड की, तो पी क्यू की इक्वेशन हो जाएगी x upon A cos alpha plus beta upon में two plus y upon B sine alpha plus beta upon में टू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, cos alpha minus beta upon में टू। तो आपको पता चल चुका होगा कि जो कॉर्ड है इलिप्स की, जिसके दो पॉइंट दे रखे हो अगर पी अल्फा और क्यू बीटा, तो उसकी इक्वेशन क्या हो जाती है, x upon A cos alpha plus beta upon two plus y upon beta sine alpha plus beta upon two is equal to cos alpha minus beta upon में टू। ये ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए आप सभी लोगों को ये मैंने बता दिया। ठीक है, चलिए अब आप जो नोट पॉइंट लिखने जा रहे हैं वो दोनों के दोनों नोट पॉइंट आपके एग्जाम में कई बार जो है ये रिपीट हुए हैं। तो आप पहला नोट पॉइंट लिखेंगे कि if the, if the chord joining P alpha and Q beta passes through D comma zero. तो if the chord joining P alpha and Q beta, मतलब आपके पास एक इलिप्स है और वो इलिप्स सपोज करिए ऐसा दिखता है, ठीक है। इस इलिप्स के अंदर एक कॉर्ड है जो किसको ज्वाइन करके बैठी है, पी अल्फा और क्यू बीटा को, ठीक है। और ये कॉर्ड जो है पास होती है कहाँ से, डी कॉमा जीरो से। कहाँ से पास हो रही है, डी कॉमा जीरो से। तो यहाँ एक रिलेशन आ जाएगा और उस रिलेशन को याद रखना है कि जब ऐसी कंडीशन है तो क्या होगा, तो तब आपके हो जाएगा tan alpha upon two into tan beta upon two is equal to होता है D minus A upon D plus A. ये रिलेशन याद रखना है, ठीक है। तो आपको क्या याद रखना है, if the chord joining P alpha and Q beta, और वो कॉर्ड पास हो रही है कहाँ से, डी कॉमा जीरो से। कहाँ से, डी कॉमा जीरो से। तो अगर डी कॉमा जीरो से पास हो रही है तो फिर एक रिलेशन हो जाएगा क्या, और वो रिलेशन क्या है, तो वो रिलेशन है tan alpha upon two into tan beta upon two is equal to हो जाएगा D minus A upon D plus A. इसका डेरिवेशन कैसे होता है, तो वो डेरिवेशन आपको जानने की भी ज़रूरत नहीं है। वैसे फिर भी अगर किसी के दिमाग में लग रहा हो कि नहीं भाई मेरे को तो जानना है, तो जो पीछे मैंने कॉर्ड की इक्वेशन लिखवाई है ये, इसको पास करवा दो किससे, अरे भाई इसको पास करवा दो डी कॉमा जीरो से। जैसे ही आप इसको डी कॉमा जीरो से पास करवाओगे तो ये हट जाएगा यहाँ से, तो यहाँ पर आ जाएगा D upon A is equal to cos alpha minus beta upon cos alpha plus beta upon two. और फिर आपको पता है कंपोनेंट एंड डिविडेंडो लगाएंगे तो हमारा आंसर आ जाता है, लेकिन हमें उसके डेरिवेशन से कोई अभी मतलब नहीं है, केवल याद रखना है, ठीक है। चलिए दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है, वो आएगा आपके क्या कि if the chord joining, if the chord joining, एक minute, if the chord joining passes through, passes through focus, then d equal to क्या हो जाएगा, ए ई। भाई अगर वो पहले तो पास हो रहा था डी कॉमा जीरो से, लेकिन एक नया केस ये भी हो सकता है कि वो किसी डी कॉमा जीरो जैसे पॉइंट से पास ना हो करके वो पास हो रहा हो किसी फोकस से, और फोकस क्या होता है ए ई, तो डी की जगह आ जाएगा ए ई। तो एक नया रिलेशन क्या आ जाएगा, तो हो जाएगा आपके टेन अल्फा अपॉन टू गुणा tan beta upon two is equal to में क्या, वन माइनस ई अपॉन में वन प्लस ई, ये हो जाएगा। अरे टेन अल्फा अपॉन टू गुणा tan beta upon two is equal to D minus A upon D plus A था, जबकि यहाँ अब मैंने क्या बोला कि डी की जगह अगर हम फोकस से पास करवा दें तो डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, ए ई, क्योंकि इलिप्स का फोकस क्या होता है, ए ई। तो ए ई डी की जगह जैसे ही पुट करेंगे तो A E minus A upon A E plus A, A आ जाएगा कॉमन, तो बन जाएगा वन माइनस ई अपॉन में वन प्लस ई। तो ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। ये जो फर्स्ट नोट पॉइंट है ये आपके एग्जाम में आया हुआ है, तो हो सकता है अब ये जो सेकंड है ये आपको पूछा जाए, तो वहाँ आप डायरेक्ट याद रखेंगे तो मुझे लगता है आपको टाइम जो है कम देना पड़ेगा, या फिर ऐसा कोई और भी यहाँ से जो है क्वेश्चन बनता है तो ये जब ऐसी इंपॉर्टेंट नोट पॉइंट्स जो है वो याद होते हैं तो हम उन क्वेश्चंस को जल्दी कर पाते हैं। जैसा कि मैंने प्रीवियस ईयर का जो थर्ड वीडियो डाला है उस थर्ड वीडियो में मैंने एक ट्रिक यूज करी और एक सेकेंड के अंदर थ्री डी का क्वेश्चन कर डाला। कितना? थ्री डी का क्वेश्चन मात्र एक सेकेंड के अंदर। क्या याद रखना था कि एक्स इक्वल टू जीरो नहीं होता है, बाकी तीन ऑप्शन हट हो रहे थे। तो वो चीज़ें कब याद आएगी, जब हम उन नोट पॉइंट्स जो भी लिखवाए जा रहे हैं, जो भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा करें तो ऑटोमेटिकली हमें ये चीज़ें समझ में आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, समझ में आई बात? चलिए तो दोस्तों हमारा ये जो इलिप्स टॉपिक था ये यहाँ पर होता है कंप्लीट। अब हम जो है नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे, वो होगा आपका हाइपरबोला। लेकिन अब से मैं एक चेंज करने जा रहा हूँ कि अभी तक मैं क्या कर रहा था, केवल और केवल थ्योरी पढ़ा रहा था, लेकिन अब हाइपरबोला से क्या किया जाएगा, थ्योरी प्लस क्वेश्चन, यानी जो कॉन्सेप्ट समझाया उसके साथ में एक दो क्वेश्चन, यानी कि हर लेक्चर के अंदर पाँच छः क्वेश्चन और थ्योरी दोनों डिस्कस किए जाएंगे, ताकि आप सभी लोगों को और भी अच्छे से समझ में आए और और भी अच्छे से क्लियर हो सके। क्योंकि कई लोगों को लग रहा होगा कि भाई थ्योरी थ्योरी पढ़ी पढ़ा रहे हैं, कौन सा क्वालिटी कंटेंट टेस्ट सीरीज में हमको तो वहाँ ये मिलता है, पेड कोर्स में तो वो हो जाता है, इसलिए तो भाई लो अब मैं पेड कोर्स को टक्कर देने के लिए ऐसा बैच लॉन्च करूंगा। मतलब कल से जो हमारी क्लासें आएगी वो पेड कोर्स को टक्कर देने के लिए है। जो लोग आपको पेड कोर्स में दे रहे हैं वो मैं आपको अब फ्री में देने की पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। धन्यवाद आप सभी लोगों का। Love you all of you, thanks to all of you for support and love you, take care, bye bye.